एक बार की बात है, एक सुंदर जंगल में राधे नाम का एक तोता और मिट्ठू नाम की तोती रहती थी। राधे बहुत चतुर था और मिट्ठू बेहद हंसमुख। दोनों में गहरी मित्रता थी और वे हमेशा साथ में उड़ते, खेलते और भोजन की तलाश करते। एक दिन जंगल में तेज बारिश शुरू हो गई। सभी जानवर अपनी अपनी जगहों पर छुप गए। राधे और मिट्ठू भी एक बड़े पेड़ के नीचे छिप गए। बारिश बहुत देर तक चली और दोनों भूखे हो गए। बारिश रुकने के बाद वे खाने की तलाश में उड़ने लगे। थोड़ी ही दूर जाकर राधे को एक बड़ा सा आम का पेड़ दिखाई दिया। पेड़ पर पके हुए आम लटके हुए थे। राधे ने सोचा, अगर मैं सभी आम खा लूंगा तो मिट्ठू को कोई नहीं मिलेगा। लेकिन फिर राधे को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सोचा, मिट्ठू मेरी सच्ची मित्र है, हमें हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। राधे ने मिट्ठू को आवाज़ दी और दोनों ने मिलकर आम खाए। दोनों ने खुशी खुशी आम का स्वाद लिया और फिर वापस अपने घोंसले में लौट आए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सच्ची मित्रता में हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। मिल बांट कर खाने से सुख और खुशी बढ़ती है। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेट करना न भूलें।